नमस्कार, आज हम अपनी पर्यावरण की श्रृंखला को जारी रखेंगे और इसमें जो महत्वपूर्ण अपेक्षित प्रश्न हैं उनकी चर्चा करेंगे। तो जो पहला टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है wild life crime control bureau, जिसको अवार्ड दिया गया था सिट्स के द्वारा। तो इसका मुख्य कार्य ये है कि जितने भी वाइल्ड लाइफ एनफोर्समेंट हुए हैं उनको ध्यान में रखना, और इसी के नाम पे एक ऑपरेशन सेव कुरमा चालू किया गया था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो हम इसके अंदर में देखेंगे। दूसरा है जो चिलिका लेक है आपका उड़ीसा में, वहाँ पर बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स आती हैं। ये मुख्यतः कैस्पियन सी और बैकाल लेक के तरफ से आती हैं। और यहाँ पर जो बर्ड सेंचुरी है जिसको नालाबना बर्ड सेंचुरी कहा जाता है, वहाँ पर आ, मंगल जोड़ो और चिल्का लेक से ये बर्ड्स आती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि पिछले अध्याय में हमने देखा कि किस तरीके से फाल्कन फेस्टिवल और पेलिकन फेस्टिवल है वो किन किन बर्ड सेंचुरीज से एफिलिएटेड है। तो जो माइग्रेटरी बर्ड्स आपकी नालाबना में आती हैं वो चिल्का लेक के पास में है। तो Kolleru lake, Pulicat lake, Chilka lake, तीनों पे जो इम्पॉर्टेंट तीन बर्ड सेंचुरीज़ हैं वो आपके लिस्ट के मैच लिस्ट के क्वेश्चंस के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो उसको आप अच्छे से करिएगा। फिर अगला है उड़ीसा के तट पे गहिरमत्ता जो बीच है वहाँ पे ऑलिव रिडल टर्टल्स आते हैं। ये सबसे छोटे टर्टल माने गए हैं और काफ़ी मात्रा में पाए गए हैं पूरे विश्व भर में। पर गहिरमत्ता जो है वो इनका मुख्य ब्रीडिंग ग्राउंड है जो कि केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट में आता है और हर साल यहाँ पर कई सारे ऑलिव रिडल टर्टल्स पाए जाते हैं। अगला है उड़ीसा सरकार, सॉरी उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो पहली black black buck conservation reserve sanctuary बना रही है जो कि ट्रांस यमुना बेल्ट में होगी, इलाहाबाद के निकट में। जो आपके ब्लैक बक हैं ये एंटीलोप फैमिली को बिलोंग करते हैं और एंटीलोप जो है गोट की फैमिली या बकरी की फैमिली के बहुत ही नज़दीक पाया गया है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो black buck conservation reserve centre आएगा ये मेजा फॉरेस्ट एरिया में आएगा, तो फॉरेस्ट्री के स्टूडेंट्स के लिए, आईएफएस के लिए भी ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनती है। अगला है आपके चार एशियन वल्चर स्पीशीज़ लाई गई हैं जिनको प्रोटेक्शन, हाईएस्ट प्रोटेक्शन लेवल दिया गया है। तो कई बार आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में सीधा सवाल आता है कि इनमें से कौन सी वल्चर स्पीशीज़ को हाईएस्ट प्रोटेक्शन लेवल नहीं दिया गया है, तो आपको चारों के नाम अच्छे से पता होने चाहिए। Red headed, white rumped, Indian और स्लेंडर बिल्ड वल्चर, ये चार वल्चर्स जो हैं ये आपके इसमें आती हैं। फिर हमारे देश में लगभग सौ से भी अधिक टाइगर रिजर्व सेंटर्स हैं, पर उन सब टाइगर रिजर्व सेंटर्स के बावजूद भी हमारे सिर्फ जो तेरह प्रतिशत टाइगर रिजर्व सेंटर्स हैं वो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को मीट करते हैं। तो अभी हमें टाइगर कंजर्वेशन के लिए और आगे बढ़ना है। इंटरनेशनल टाइगर रिजर्व जो आपका इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है उसके तहत भी ये आया था अभी के भारत जो है उसमें टाइगर या चीते की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, तो किस तरीके से उसको कंजर्व करना है वो इम्पॉर्टेंट है। ग्रीन प्लैटिनम अवार्ड दिया गया था इस्कॉन के द्वारा गोवर्धन इको विलेज को, जो इस्कॉन द्वारा स्थापित किया गया है गोवर्धन इको विलेज, ये आपके वाड़ा तालुका पलगार डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में आता है। ये गोवर्धन इको विलेज जो है मुख्यतः किस तरीके से ग्रीन टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को डेवलप किया जा सकता है और ग्रीन बिल्डिंग्स बनाई जा सकती हैं, उस पर फोकस करता है। ब्रिटेन और भारत का एक समझौता हुआ था जिसमें क्लीन वाटर और क्लीन एनर्जी की बात की गई थी। तो स्वच्छ जल की जब हम बात करते हैं तो उसके तहत आठ प्रोजेक्ट्स आए थे और जो एनर्जी डिमांड है या जो ऊर्जा की डिमांड है उसके तहत चार प्रोजेक्ट्स आए थे और कुल इसकी लागत पंद्रह मिलियन पाउंड रही है। तो ये इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। फिर फेम इंडिया स्कीम, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। फेम इंडिया इसका एक्रोनिम है faster adaptation of manufacturing electric and hybrid vehicles in India. तो बेसिकली हम इसके तहत ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड गाड़ियाँ लाने की कोशिश कर रहे हैं। हम कहते हैं बीस तीस तक हमारा टारगेट है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड व्हीकल्स मार्केट में ला सकें। दो हज़ार पंद्रह में ये स्कीम चालू की गई थी और दस शहरों में ये पायलट प्रोजेक्ट की तरह शुरू किया गया है। अगला है भारत जो है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2018 को होस्ट करेगा, जो कि 5 जून को मनाया जाता है। और ये जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जा रहा है इसका सेंट्रल थीम जो है प्लास्टिक पॉल्यूशन से डील करता है। तो इसकी थीम क्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके नेट परीक्षा में मुख्यतः ये सीधा सवाल आता है कि किस चीज़ किस क्या चीज़ किस थीम पर बेस्ड है। तो प्लास्टिक पोल्यूशन इसकी मेन थीम है और इसी के चलते हमारे जो 2016 के प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स आए थे उसमें 17 जो राज्य हैं और जो यूनियन टेरिटरीज़ हैं उसमें पूरी तरीके से पूरी तरीके से पॉलीथीन बैग्स की यूज़ को बैन कर दिया गया है। अगला है फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन। अब ये टर्मिनोलॉजी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके ऑब्जेक्टिव में सीधा इस टर्मिनोलॉजी के ऊपर सवाल आ सकता है। तो फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन का अभिप्राय ये है कि जब फॉसिल फ्यूल्स जलाए जाते हैं तो उसका एक जो रेमिनेंट निकलता है वो सल्फर डाइऑक्साइड होता है। फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन इस सल्फर डाइऑक्साइड को हटाने का काम करता है। ये प्रोजेक्ट जो शुरू किया गया है ये मुख्यतः दादरी उत्तर प्रदेश में लाया गया है और भेल के द्वारा इसको स्थापित करने की बात की गई है एनटीपीसी के कोलैबोरेशन में। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरा है आपका जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 जो आई थी उसमें फॉरेस्ट का प्रतिशत जो भारत में है वो 24.39 प्रतिशत बताया गया है। अब ये एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज़ है, पर हम कहते हैं 33 परसेंट या पूरे जोग्राफिकल एरिया या भौगोलिक क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा वन का होना चाहिए, तो हमें अभी भी 33 परसेंट के टारगेट पे पहुंचना है। हाँ, इसमें एक बहुत कमेंडेबल डेवलपमेंट हुआ है, वो ये है कि जो बहुत ज़्यादा घने वन हैं उनमें बहुत वृद्धि दर्ज की गई है और ये जो वृद्धि दर्ज की गई है इसका मुख्य फ़ायदा ये है कि ये जो एक्सट्रीमली डेंस फॉरेस्ट एरिया है या जो घने वन के क्षेत्र हैं वो सबसे अच्छे कार्बन सिंक माने जाते हैं। तो एटमॉस्फेयर के लिए ये एक बहुत ही बेटरमेंट वाली स्टेज है। दूसरा है फ्लाई ऐश जो कि निकलता है, उसके मैनेजमेंट के लिए एक मोबाइल ऐप रिलीज़ की गई है जिसको एशट्रैक कहा गया है। इसी तरीके से हम आगे देखेंगे एक धर्म ऐप आई है जो कि डैम या जो बांध बनते हैं उनसे रिलेटेड सभी चीज़ों की जानकारी के लिए आई है। तो ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार आपका सीधा क्वेश्चन आ सकता है मैच लिस्ट का कि कौन सी ऐप्स हैं और वो किस कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं, तो यहाँ पे आपको वो अच्छे से ध्यान रखना है। अगला है good green good deeds campaign चालू किया गया है। ये आपका नेट परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेट में जो मुख्यतः सवाल आते हैं वो क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग से ज़्यादा रिलेटेड होते हैं। गुड डीड्स कैंपेन जो चालू किया गया है उसका मुख्य उद्देश्य ये है कि किस तरीके से जो क्लाइमेट परिवर्तित हो रहा है, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, उसको किस तरीके से अपन आ, समझ सकते हैं और उसके प्रति लोगों में जागरूकता फैला सकते हैं। इसी के अंडर में ग्रीन सैनिक और पोलियो सैनिक दो और सब प्रोग्राम शुरू किए गए हैं। फिर है आपका फ्लोटिंग ट्रीटमेंट वेटलैंड चालू किया गया है, जो ख़राब वेटलैंड्स हैं या जहाँ पर गंदगी पाई गई है उनको प्योरीफाई करने के लिए। तो ये पहला एक्सपेरिमेंट आपका नेकनामपुर लेक में हुआ है हैदराबाद में। तो ये लेक कहाँ पर है ये इंपॉर्टेंट है। वेटलैंड्स क्या होते हैं? वेटलैंड बेसिकली एक मध्य का हिस्सा है, एक एक्वेटिक और एक टेरेस्ट्रियल बायोम का, एक जो आपका धरातलीय बायोम है और एक जो समुद्री बायोम है या पानी का बायोम है, उन दोनों के बीच में जो लिंक आएगा उसको हम वेटलैंड कहेंगे। रामसर कन्वेंशन इसके लिए आया था और रामसर कन्वेंशन के जो रूल्स या कन्वेंशन आए थे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो फ्लोटिंग ट्रीटमेंट वेटलैंड है इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जितना भी टॉक्सिक या जहरीला पदार्थ प्रदूषण आता है पानी में उसमें से नाइट्रेट्स और उस जहरीले प्रदूषण को एब्जॉर्ब कर सके। तो ये ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट आया था। ये दो प्रमुख ऑर्गेनाइजेशंस का मिला जुला कार्य है जिसमें एक एनजीओ है ध्रुवांश, तो इस एनजीओ का नाम भी अपने आप में इम्पॉर्टेंट है और हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन अथॉरिटी जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है वो। अगला है Mangaljodi eco tourism trust of Orissa जो है उसको W U N W T O award से सम्मानित किया गया है। ये यूनाइटेड नेशंस का वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड है जो कि मंगलजोड़ी क्षेत्र को दिया गया है, उड़ीसा में आती है। मेड्रिड स्पेन में ये कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये सेरेमनी हुई थी और इसमें मंगलजोड़ को इसलिए चुना गया क्योंकि वहाँ पर कम्युनिटी ओनरशिप और इको टूरिज्म को बहुत लेवल पे बढ़ावा दिया गया था। चाइना में पहली बार विश्व का सबसे बड़ा एयर प्यूरिफायर टावर बनाया गया है जिसका नाम है जियान स्मॉग टावर। जो स्मॉग का मतलब होता है धुआं जो कि स्मोक होता है और फॉग जो कि कोहरा होता है। जब दोनों को हम मिला देते हैं, जब धुआं और कोहरे का मिला जुला स्वरूप हमें देखने को मिलता है, जिससे जो विजिबिलिटी है या जो दूर तक की देखने की क्षमता है वो कम हो जाती है, शिथिल हो जाती है, उसको स्मॉग कहा जाता है। तो ये डिटेक्शन टावर को जियान स्मॉग टावर कहा गया है जो कि शांगशाई प्रोविंस में स्थापित की गई है। अगला है चीरू। चीरू को हम तिब्बतन एंटेलोप भी कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये शातूश ऊन के लिए प्रसिद्ध है। अब ये शातूश ऊन बनाने के लिए चीरू को मारना पड़ता है, तो इसके लिए जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है या पर्यावरण पर्यावरण मंत्रालय है उसने बहुत सख्त कदम उठाए हैं और अब इस पे बैन लगा दिया गया है। तो किस जानवर से कौन सी ऊन मिलती है वो भी इम्पॉर्टेंट है। तो ची, चीरू से जो है आपकी शातूश ऊन मिलती है। अगला है स्टबल बर्निंग को रोकना। अब नेट परीक्षा के लिए ये स्टबल बर्निंग का कंसेप्ट ही अपने आप में इंपॉर्टेंट है। स्टबल बर्निंग क्या होता है? जब गेहूं की खेती हो जाती है और खेती के बाद जो बालियां बचती हैं उनको जो जलाया जाता है उसको हम स्टबल बर्निंग कहते हैं। तो ये एक प्रमुख रीज़न था जिसकी वजह से आपका दिल्ली में हाल ही में जो स्मॉग पोल्यूशन हुआ था वो न्यूज़ में आया था। उस पर हमने एक डिटेल में क्लास की है जो हमने पार्ट वन में भी डिस्कस किया था, तो उसको आप देख लीजिए। और इसमें हमारा मुख्य उद्देश्य ये है कि स्टबल बर्निंग को रोकने के लिए क्या प्रोजेक्ट्स लाए गए हैं और वो इम्पॉर्टेंट हैं, पर उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट अपने आप में क्या है स्टबल बर्निंग, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। एनजीटी ने बहुत सारी चीज़ें हाल ही में बैन की हैं। पहला तो है कि जितने भी शहर गंगा नदी के किनारे हैं वहाँ पर प्लास्टिक का उपयोग पूर्णतः बंद कर दिया गया है। फिर जो पतंग उड़ाई जाती है उसमें सिंथेटिक मांझे का उपयोग बंद कर दिया गया है। फिर एनजीटी ने एक सिंगल मेंबर बेंच का पर, की परमिशन दी है एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में। हालांकि उन्होंने ये कहा नहीं है कि वो एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस किसको मानेंगे, पर ये कानून एक और एनजीटी के द्वारा लाया गया है जो कि एनजीटी रूल्स 2011 का अमेंडमेंट है। अगला है आपका भारत में जो अकाल पड़ रहा है, जो सूखा पड़ रहा है, उसकी, उसका जो प्रतिशत है वो हर साल दर साल बढ़ता जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग के इम्पैक्ट से। और मुख्यतः इसका असर महाराष्ट्र, दक्षिणी गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और मध्य भारत में देखा जाता है। फिर सी ओ पी ट्वेंटी थ्री जो कि बॉन कॉन्फ्रेंस थी जिसमें तलोना डायलॉग आया था, जिसको फीजी ने पहली बार प्रिसाइड किया था, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे हमने एक अलग से लेक्चर ले रखा है तो उसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। फिर वापस बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़, इसमें थीम इंपॉर्टेंट है। आपके नेट परीक्षा में कई बार सीधा सीधा ये पूछा जाता है कि इस कॉन्फ्रेंस, ये कॉन्फ्रेंस हुई थी, इसकी थीम क्या थी, तो ये कुछ आपको याद करने वाली चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी पड़ेंगी। जो माइग्रेटरी स्पीशीज़ सबमिट हुई है ट्वेंटी ट्वेंटी में होने वाली है, उसका जो थीम है वो है their future is our future, उनका भविष्य हमारा भविष्य है, और सतत विकास की तरफ किस तरीके से हम जो वाइल्ड लाइफ है और लोग हैं उनको आगे ले जा सकते हैं। अगला है महानदी नदी, महानदी नदी जो कि आपकी सिवाहा छत्तीसगढ़ से निकलती है। अब इसमें छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बहुत बड़ा डिस्प्यूट चल रहा है। छत्तीसगढ़ इस पे बैरेज बनाता है और उड़ीसा इस चीज़ को लेके कोर्ट में जाता है कि ये कार्य रुक जाना चाहिए, तो इस वजह से ये नदी न्यूज़ में है। अब कई बार आपके भूगोल के डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं कि महानदी की कौन-कौन सी प्रमुख ट्रिब्यूटरीज हैं, तो या कौन-कौन सी प्रमुख नदियां हैं जो महानदी में विलीन होती हैं, तो वो ओंग, तेलन और हसदेव है। पर ये आपको ऐसा लगेगा कि ये भूगोल का सीधा क्वेश्चन आया है, पर ये भूगोल का सीधा क्वेश्चन नहीं है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि महानदी अभी न्यूज़ में थी, इसलिए ये क्वेश्चन या इसकी ट्रिब्यूटरीज भी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। फिर अगला है री इन्वेस्ट 2017, जो कि हम रीन्यूएबल एनर्जी में किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए उसके ऊपर है। मुख्यतः फ्रांस से के साथ पार्टनरशिप में ये आया है और इसमें इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भी योगदान है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस में यू जो 41 मेंबर ऐड हुआ है वो पैसिफिक या प्रशांत महासागर का किबर्ती आइलैंड है। किरिबाती आइलैंड जो कि है वो प्रमुख है और इस पे एक डायरेक्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बन सकता है आपका कि कौन सा नया नई कंट्री है जो आपकी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हिस्सा बनी है। श्रीसासेलम रिजर्वायर जो है कृष्णा नदी पे आया है, आंध्र प्रदेश में है और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में इस पे अक्सर ही डिस्प्यूट चलता रहता है। ये हमने मैप लोकेशन की क्लास में भी डिस्कस किया था। मनाली और रोहतांग पास के बीच में आपकी इलेक्ट्रिक बस सर्विस चालू की गई है। ये जो इलेक्ट्रिक बस सर्विस चालू की गई है इसका मुख्य उद्देश्य ये है ज़ीरो एमिशन और ट्रांसपोर्ट के द्वारा जो पोल्यूशन होता है उसको कम करने का मुख्य उद्देश्य है। और शुरू में 10 इलेक्ट्रिक बसेस चालू की जाएंगी और बाद में इनको बढ़ाया जाएगा। सिक्योर हिमालय जो है एक छः वर्ष का प्रोजेक्ट है जिसमें हिमालय की चार मुख्य राज्यों पे फोकस किया गया है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम। ये तीन तो आपके उत्तर के क्षेत्र में आते हैं, सिक्किम जो है आपके उत्तर पूर्व की तरफ आता है। तो ये चार क्षेत्रों में हमने सिक्योर हिमालय प्रोजेक्ट चालू किया है और थर्ड नेशनल वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान 2017 से 31 तक का लाया गया है। ये आपके मेंस की परीक्षा के लिए भी बहुत उपयोगी है। अगला है मनकड़िया ट्राइब जो है वो आपकी तेरह जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनमें से एक है। इनके जो अधिकार हैं सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में उन पे उनको रोक दिया गया था और इसके लिए ये जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स एक्ट 2016 था उसके अंडर में आया था और अब इनको बेनिफिट मिला है, तो ये इम्पॉर्टेंट है। तो ये ट्राइब कौन से क्षेत्र में, कौन से वन क्षेत्र में पाई गई हैं, वो वन क्षेत्र कौन से स्टेट में या कौन से राज्य में है, वो भी इम्पॉर्टेंट है। अब अगर हम देखें तो दक्षिणी गुजरात में जैसा कि हमने बात की थी, हीट वेव्स का एक प्रमुख असर भारत में पड़ रहा है। तो दक्षिणी गुजरात के कौन-कौन से क्षेत्र सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं? नानी दांती और मोटी दांती जो है आपके वलसाड ज़िले में और नवसारी ज़िले में बोरसी मच्छीवाड़ी गांव जो है वो इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। कोस्टल इरोजन के कारण इन गांवों के डूबने की प्रोबेबिलिटी या पानी के लेवल इन क्षेत्रों में बढ़ने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। पूरे ही भारत के जो भू भूजल है, जिसको हम कहते हैं ग्राउंड वाटर, जो भूजल है, उसकी एक एनालिसिस करके उसका एक नेशनल डेटाबेस बनाया जाएगा जो कि नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट का हिस्सा है। और उसका मुख्य उद्देश्य ये है कि सब क्षेत्रों का डेटा इकट्ठा किया जाएगा, फैसिलिटीज़ को मॉडर्नाइज किया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर लाया जाएगा। धर्म की हमने बात की, ये एक वेब टूल है जिसके द्वारा हम डिजिटाइजेशन की बात करेंगे, जिसमें सारे ही डैम टेक्नोलॉजीज़ के बारे में और डैम रिलेटेड डेवलपमेंट्स को फोकस किया जाएगा। हाल ही में जो इंटरनेशनल डैम कॉन्फ्रेंस थी वो तिरुवनंतपुरम में हुई थी, जिसमें बांध के सेफ्टी के रूल्स लाए गए थे। अब भारत में वाटर क्राइसिस के इशू पे हम बहुत ज़्यादा गंभीर हो चुके हैं। साउथ अफ्रीका में ज़ीरो डे के चलते, जिसमें वाटर क्राइसिस को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, जो मार्च का डाउन टू अर्थ का एडिशन आया है उसमें ये एक मेन थीम रही है और उसकी समरी हम करंट अफेयर्स सेक्शन में शीघ्र ही डाल देंगे, तो आप वहाँ पर इसकी समरी ज़रूर ज़रूर से पढ़िए। ये 2018 के सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, किस तरीके से जल की क्राइसिस हो रही है और किन किन क्षेत्रों में जल आ, की जो है वो संभावना कम पाई जा रही है, इसके मुख्य कारण क्या है, ये आपके प्रमुख परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। मुख्य परीक्षा के लिए आप मेन मेन रूप से इसमें ये समझिए कि भारत में जो ग्राउंड वाटर का लेवल है वो कम हो रहा है, जो आर्सेनिक और दूसरे केमिकल कंपाउंड्स हैं उनका कंटेमिनेशन बढ़ रहा है, इलीगल रूप से बहुत सारी मिट्टी हटाई जा रही है और ग्लोबल वार्मिंग का भी इम्पैक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से गर्म वेव्स या जो हीट वेव्स हम कहते हैं वो बढ़ रही हैं। तो ये सब चीज़ें इसको प्रभावित कर रही हैं। सोलर जो कैपेसिटी है भारत में वो बड़ी है और कई सारे राज्यों में एक गीगावाट से भी ज़्यादा हो चुकी है, तो उन राज्यों की लिस्ट यहाँ पर है। कई बार इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है।
अरंडी का तेल या अरंडी का जो पौधा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये माना जाता है कि वो मिट्टी के प्रदूषण को रोकता है। ऐसा माना जाता है अरंडी एक सबसे मजबूत पेड़ है जो किसी भी सिचुएशन में उग सकता है और इसकी बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं। अगर अरंडी के पेड़ को उगाया जाता है तो यहाँ पर इस क्षेत्र में जितनी भी फसल होती है या जितना भी आ, मिट्टी का प्रदूषण है उसकी रोकथाम बहुत हद तक सफल रूप से की जा सकती है। इसी इसी की तरीके से एक मॉस होता है जो कि हमारे प्रदूषण के लेवल को इंडिकेट करता है और मॉस को शहरी इलाकों में मुख्यतः लाया जा रहा है क्योंकि ये एक बहुत ही सस्ता और बायो मेथड है जिसके द्वारा, जैविक मेथड है जिसके द्वारा हम जो है प्रदूषण के स्तर को नाप सकते हैं और ये पर्यावरण को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर नाबार्ड ने एक एक्रेडिटेशन मास्टर एग्रीमेंट साइन किया था ग्रीन क्लाइमेट फंड के साथ और ये पहला भारत का ऑर्गेनाइजेशन है जिसको डायरेक्ट एक्सेस एंटिटी दी गई है जीसीएफ के द्वारा, तो ये वापस बहुत इंपॉर्टेंट है। सागरवाणी जो है वो जो भी तटीय क्षेत्र हैं उसमें इंफॉर्मेशन पहुंचाने का काम करता है। जो हम ना हमारा रिसेंट में चक्रवात आया था ओखी, उसमें हमने इसकी बात की थी और उसकी डिटेल हमने इस क्लास में डिस्कस की है, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं। ये मुख्यतः अर्थ साइंस मिनिस्ट्री द्वारा चलाया हुआ प्रोग्राम है और सेफ्टी लेवल्स को अंडरस्टैंड समझने के लिए ज़रूरी है। तो जो जो भी वॉल्केनो की सॉरी साइक्लोन की या चक्रवात की स्टेजेस हैं उन पे अलग अलग कलर कोड से वार्निंग लेवल्स दिए जाते हैं। वो इम्पॉर्टेंट है कि किस पे कौन सा कलर कोड की वार्निंग दी जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने कई कई सारे जो केमिकल्स हैं वो बैन कर दिए हैं जो कि आतिशबाजी में काम में नहीं आ सकते। तो ये आपके नेट परीक्षा के लिए और प्रीलिम्स दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि कौन से केमिकल्स क्या नुकसान पहुंचाते हैं। तो लिथियम जो है वो आपका डिजीनेस मसल वीकनेस करता है। आपका मिथाइल मरकरी जो है वो एक जहरीला या विषैला कंपाउंड है जो कि आपके नर्वस सिस्टम या तांत्रिक सिस्टम को अफेक्ट करता है। इसी तरीके से आर्सेनिक जो है वो स्किन, लंग और ब्लैडर का कैंसर करता है। लेड जो है वो परमानेंट ब्रेन डिसऑर्डर्स ला सकता है और हमारे नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके द्वारा हमने ये भी कहा है कि जो भारतीय रेल है उसमें स्वच्छ ईंधन की ज़रूरत है। तो जब हम स्वच्छ ईंधन की बात करते हैं तो उसमें क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं। 5% बायोडीजल ब्लेंडिंग की हम बात करते हैं जो कि काम में लाया गया है। फिर हम बोलते हैं जो हैवी मेटल्स हैं और जो पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हैं उनके यूज़ को कम करना, एक common rail electronic direct injection system बनाने की बात हम करते हैं। फिर अगला ये जो है ये आपके स्मार्ट सिटी मिशन से जुड़ा हुआ है।
स्मार्ट सिटी मिशन में हमने मुख्यतः ये बात कही है कि किस तरीके से security system, CCTV, surveillance system, waste disposal और स्मार्ट स्टेशंस की स्थापना की जाएगी। तो ये सब उसी के तहत एक स्टेप है जो मुख्यतः रेलवेज़ में अब हम बात कर रहे हैं। लगभग 202 रेलवे स्टेशंस को इसके अंडर में लाया जाएगा। फिर ये एक अपकमिंग डिबेट है जिसके बारे में आजकल बहुत चर्चा हो रही है। कई बार एंटीबायोटिक्स इसलिए दी जाती हैं कि वो जानवरों में ग्रोथ को बढ़ा सकती हैं, पर इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है। तो आजकल इस पर बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी चल रही है और ये न्यूज़ में है। ये आपकी मुख्य परीक्षा मेंस के लिए, साइंस टेक के सेक्शन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको मिस नहीं करना है। अगला है बायोमीथेन और फॉसिल फ्यूल्स। तो जब हम बोलते हैं नेचुरल गैस तो वो एक फॉसिल फ्यूल की तरह हम काम में लेते हैं। मीथेन जो है वो अगर एटमॉस्फेयर में रिलीज़ की जाए तो वो नॉर्मल कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग 20 गुना ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस एमिशन कर सकती है। तो हम ऑल्टरनेट की बात करते हैं, वो है बायोमीथेन। बायोमीथेन का यूज़ करके पहली बायो सीएनजी बस चलाई गई है टाटा मोटर्स के द्वारा, जो कि इंडिया का पहला कॉमर्शियल व्हीकल मैन्युफैक्चरर है और ये इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। अब कई बार मछली पकड़ने के चक्कर में बहुत सारी जो जाल हैं वो पानी में नीचे चले जाते हैं, जिनको घोस्ट नेट कहा जाता है। तो घोस्ट नेट क्या होता है, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो जाल पानी में नीचे चले जाते हैं वो पानी की सतह पे ही रह जाते हैं और वहाँ पर मछलियाँ आके फंस जाती हैं, उनमें कई बार इन्फेक्शन हो जाते हैं और कई सारी मछलियाँ भूख की वजह से वहाँ पर जीवित नहीं रह पाती हैं क्योंकि वो अपना खाना या अपना शिकार नहीं ढूंढ पाती हैं। तो घोस्ट नेट एक बहुत बड़ा कंसर्न बन चुका है और ये आपके किसी भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का केस स्टडी का हिस्सा बन सकता है। इसी तरीके से नेशनल अडाप्टेशन फंड जो आया है क्लाइमेट चेंज के लिए, उसमें तीन स्टेट्स को चुना गया है भारत की, सिक्किम, राजस्थान और गुजरात। सिक्किम में हमने बोला कि किस तरीके से क्लाइमेट चेंज और वाटर सिक्योरिटी के इश्यूज़ को डील करना चाहिए। राजस्थान में हमने जल स्वावलंबन अभियान की बात की और गुजरात में हमने बात की कि किस तरीके से लोगों की जीविका या रोज़गार के अवसरों को बढ़ाया जाए और मुख्यतः कच्छ के क्षेत्र में या कच्छ के ज़िले में इस पर फोकस किया गया है। भारतीय रेल को ऑल्टरनेटिव फ्यूल के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जो कि इको इनोवेशन के क्षेत्र में दिया जाता है। तो जो हमने डेमो ट्रेन्स की बात की थी <clears throat> उसमें इको फ्रेंडली ट्रेन्स की हमने बात की है, तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। इसी तरीके से केरल ने, केरल सरकार ने एक ग्रीन प्रोटोकॉल रिलीज़ किया है जिसमें ये कहा है कि विवाह के अवसरों में किसी भी तरीके का पॉलीथीन यूज़ नहीं होगा, थर्मोकोल का बैन किया जाएगा।
ओजोन रिकवरी ये आपके नेट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो हम कहते हैं कि ओजोन को नुकसान पहुंच रहा है और ओजोन वापस बनने में कई सालों की प्रक्रिया का कार्य है, तो वो जो प्रोसेस है वो और धीरे होता जा रहा है। एक पेंट स्ट्रिपर है जिसको ड्राई डाइक्लोरोमीथेन कहा जाता है, ये ओजोन को डिप्लीट करने का काम करता है। ओजोन का जो हमने एक सेपरेट लेक्चर डिस्कस किया है उसमें आपको इसकी और जानकारी मिल जाएगी। ओजोन ऊपरी सतह में हमारी जो पराबैंगनी किरणें आती हैं उनको रोकने का कार्य करता है, पर जब वो निचली सतह में पाया जाता है तो वो प्रदूषण के स्तर को बढ़ा देता है। तो ओजोन अपर एटमो अपर स्ट्रेटोस्फीयर में जब पाया जाता है तो वो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, पर डाइक्लोरोमीथेन उस ओजोन को नुकसान पहुंचा रहा है और ओजोन को बचाने के लिए जो प्रोटोकॉल आया था उसको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहा गया है, तो वो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हमने पिछली कक्षा में दो इंपॉर्टेंट माउंटेन्स की बात की। फिलीपाइंस में माउंट मेयन इरप्ट हुआ था, बाली में माउंट अगोंग इरप्ट हुआ था और आपके अलास्का में जो रिसेंट इरप्शन हुआ था वो बोगोस्लॉफ आइलैंड पे हुआ था। तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार मैच लिस्ट के क्वेश्चंस डायरेक्ट आ सकते हैं। एनपीसी ने आपकी training of trainers programme introduce किया गया है किया है जिसमें कैपेसिटी बिल्डिंग पे मुख्य फोकस किया है और इसमें छः वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स को को ध्यान में रखा गया है कि उनको किस तरीके से बढ़ाया जाए। एच टी कॉटन जिसको हम बोलते हैं हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन या बी जी थ्री कॉटन भी जिसको कहा जाता है, ये जो हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन है ये मुख्यतः आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात और महाराष्ट्र में इलीगल या गैर अवैध तरीके से उगाई जा रही थी और इस पर कंट्रोल लगाने की बात की जा रही है। Animal welfare board of India जो है उसके हेडक्वार्टर्स चेन्नई से बल्लभगढ़ आपके हरियाणा में शिफ्ट कर दिए गए हैं। तो ये एक डायरेक्ट न्यूज़ है जो कि इम्पॉर्टेंट है। अब आपके जेके सेट में हाल ही में 2018 में ये क्वेश्चन आया था, मिनेमाटा कौन डिजीज़ कौन सी कंपाउंड या कौन से एलिमेंट से होती है, तो वो मरकरी के द्वारा होती है। और ये क्यों पूछा गया है अब आप समझ सकते हैं, क्योंकि कैबिनेट ने हाल ही में रेटिफाई किया है मिनेमाटा कन्वेंशन ऑफ मरकरी को भारत सरकार ने। तो इसी तरीके से जो दूसरी बीमारियां हैं और वो कौन से एलिमेंट के द्वारा होती हैं वो वापस इंपॉर्टेंट है नेट की परीक्षा के लिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है। 2018 की इसकी थीम है wetlands for a sustainable urban future. 1997 से ये हर साल मनाया जा रहा है और आ, 1997 में ये पहली बार मनाया गया था। अब महाराष्ट्र सरकार ने गोडाजारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को अप्रूव किया है जो चंद्रपुर ज़िले में आती है और आपके तड़ोबा के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में ये आती है। ये एक इम्पॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है क्योंकि ये ब्रह्मपुरी फॉरेस्ट एरिया का भी मेजर एरिया कवर करेगी। मर्सिडीज़ बेंज ने पहली B S six compliant car निकाली है जिसको एस क्लास कार कहा गया है और B S six sorry B S जो भारत स्टैंडर्ड नॉर्म्स हैं उसमें फोर नॉर्म तक 2017 तक आ चुके हैं। अब हम बी एस सिक्स की तरफ जा रहे हैं। तो दिल्ली में already B S six clean fuel आ चुका है एक अप्रैल से और बाकी के देशों में ये एक एग्जिस्टिंग मॉडल में है, जो जल्दी ही इम्प्लीमेंट किए जाने की बात है। इसके आने से जो कार्बन डाइऑक्साइड का बर्डन है वो लगभग तेरह प्रतिशत कम हो जाएगा और हमारी फ्यूल डिपेंडेंस जो है लगभग दस प्रतिशत कम हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने पेटकोक और फर्नेस ऑयल को दिल्ली, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में वापस बैन किया है। इसका वापस मुख्य कारण वही है जो दिल्ली में वायु प्रदूषण हुआ था, उसको ध्यान में रखते हुए इसको बैन किया गया है। 2017 में विश्व भर में सबसे ज़्यादा ग्लोबल एमिशंस पाए गए हैं, जो कि लगभग 32.5 गीगावाट गीगाटन्स थे और ये अभी तक के सबसे ज़्यादा कार्बन एमिशंस हैं। तो ये आपकी नेट की परीक्षा के लिए और UPSC के लिए दोनों के लिए ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको अच्छे से ध्यान में रखिए। इनफैक्ट ये जो डेटा है, इन्फॉर्मेशन है, वो भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। Global wild life programme conference जो है दिल्ली में लाया गया है, दिल्ली में हुई है, जो कि वर्ल्ड बैंक और यूएन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से हुई है। इसकी थीम वापस इंपॉर्टेंट है, लोगों ने किस तरीके से इसमें साथ दिया है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए। अगली जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो है वुड इज़ गुड कैंपेन। ये आपका लैंड यूज साइंस और फॉरेस्ट मैनेजमेंट के साथ में आई है और इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि किस तरीके से हम लकड़ी को ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान में रख सकते हैं और जंगलों को भारतीय संस्कृति का एक हिस्सा बना सकते हैं। इसका दूसरा मुख्य उद्देश्य है कि किस तरीके से हम फॉरेस्ट कवर या वन क्षेत्र को बढ़ा के तैंतीस परसेंट तैंतीस प्रतिशत तक पहुंचा सकते हैं। अगला है पारली आइलैंड वन, जो कि डूब चुका है, लक्षद्वीप में था। अब ये डूब चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। और कौन से दूसरे आइलैंड्स है, पारली टू, पारली थ्री, तिनकारा और आपका बंगराम, जो कि डूबने की तर्ज पे है लक्षद्वीप में। इसका मुख्य कारण ये है कि समुद्र का स्तर बढ़ता जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग के कारण, ग्लेशियल आइस पिघल रही है और जो बर्फीले पहाड़ पिघल रहे हैं उनकी वजह से पानी का स्तर बढ़ रहा है। मॉस के बारे में हमने पहले बात की कि किस तरीके से ये प्रदूषण को शहरी क्षेत्रों में इंडिकेट करेगा और ये एक बायो मैकेनिज्म है जिसके द्वारा हम कर सकते हैं। सरकार ने हरित दिवाली स्वस्थ दिवाली का एक कैंपेन चालू किया था जिसमें लोगों में जागरूकता फैलाई कि कम से कम आतिशबाजी काम में ली जाए ली जाए और ज़्यादा से ज़्यादा स्वच्छ दिवाली या क्लीन दिवाली सेलिब्रेट की जाए। एक स्टडी ऐसा बताती है कि बच्चों में मुख्यतः ब्लैक कार्बन और पार्टिकुलेट मैटर 2.5 की वजह से जो वर्किंग मेमोरी है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है। इसी तरीके से एक और स्टडी आई है जिसने ये बताया है कि ये जो ब्लैक कार्बन है जो हवाई जहाज़ से, एरोप्लेन से निकलता है, ये हमारे मानसून को परिवर्तित करने के लिए भी जिम्मेदार है और ये ओजोन को भी काफ़ी विपरीत तरीके से प्रभावित करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो ब्लैक कार्बन से रिलेटेड हैं, इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा।
केंद्र सरकार ने ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी ग्रांट की है वर्ल्ड बैंक के साथ में और ये पाँच साल का प्रोजेक्ट है। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट इसका एक मेन हिस्सा है और इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको किस तरीके से बढ़ाया जाए। भारत में पहली बार एक हाथियों का सेंसस रिलीज़ किया गया है और गज यात्रा की गई है लोगों में हाथियों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए और हाथी के कंजर्वेशन के लिए, तो वो एक इंपॉर्टेंट एफर्ट है। ब्लैक कार्बन की हमने ऑलरेडी बात की कि किस तरीके से इसमें इफ़ेक्ट आया है। अंटार्कटिका में विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी का क्षेत्र डिस्कवर हुआ है, जो कि आपका रॉस आइस शेल्फ से लेके अंटार्कटिक पेनिनसुला तक फैला हुआ है। लगभग साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर का ये क्षेत्र है, तो ये एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। फिर है आपका क्योटो प्रोटोकॉल का जो दूसरा कमिटमेंट था वो भी भारत ने रेटिफाई किया है और उसका मुख्य उद्देश्य था कि किस तरीके से ग्रीन हाउस गैसेस को कम किया जा सकता है या उसका इम्पैक्ट कम किया जा सकता है। क्लीन गंगा के तहत सात अलग अलग प्रोजेक्ट्स को अप्रूव किया गया है, जो कि मुख्यतः घाट की सफाई से डील करते हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर को और सुदृढ़ बनाने के लिए बात करते हैं। जो दिल्ली मेट्रो है उसको विश्व का एक पहला कंप्लीट ग्रीन मेट्रो सिस्टम का अवार्ड दिया गया है और ये माना गया है कि दिल्ली मेट्रो जो है वो विश्व की बारहवीं सबसे लंबी मेट्रो ट्रेन है, मेट्रो रेलवे सिस्टम है और विश्व का सोलहवां सबसे बड़ा इन टर्म्स के कितने लोग उसमें ट्रेवल कर रहे हैं। ये एनसीआर में फैला हुआ है, गुड़गांव, फरीदाबाद, नोएडा और गाज़ियाबाद के क्षेत्र में भी दिल्ली मेट्रो चलता है। फिर आपका इंटरनेशनल टाइगर डे की हमने ऑलरेडी बात की, उनतीस जुलाई को ये मनाया जाता है और हम ऐसा चाहते हैं कि 2022 तक जो चीते की पॉपुलेशन है वो डबल हो जाए, क्योंकि अगर हम एक बैलेंस्ड फूड पिरामिड की बात करते हैं तो जो हाईएस्ट ऑर्डर एनिमल्स हैं उनका होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो उनके जो नीचे ऑर्डर के एनिमल्स हैं उनकी जनसंख्या एकदम से बढ़ जाएगी। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हायर ऑर्डर एनिमल्स जैसे चीते की जनसंख्या बढ़नी ज़रूरी है। अगला है 2015 में जो चेन्नई में बाढ़ आई थी उसके कारणों के ऊपर काफ़ी सारी रिसर्च की गई है और ये माना गया है कि अल नीनो जो है वो एक प्रमुख कारण रहा है इसको प्रभावित करने के लिए। इसके लिए वापस आपके अल नीनो और ला नीनो इस साल की ला नीना इस साल की परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। पहली बार नीलगिरी के क्षेत्र में एक सफ़ेद चीता मिला है और ऐसा माना गया है कि ये किसी भी प्रकार का वेरिएशन नहीं है, ये सफ़ेद चीता ही है। आ, उसको कोई भी बीमारी नहीं हुई है जिसकी वजह से वो सफ़ेद पाया गया है। मुख्यतः रीवा मध्य प्रदेश में सफ़ेद चीते पाए जाते हैं और 2016 में विश्व का पहला वाइट टाइगर सफारी इनॉग्रेट किया गया था मुकुंदपुर सतना डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में। यह आपकी परीक्षा के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भारत की जो ऑर्गेनाइजेशन है टेरी, जिसको द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट कहा जाता है, वो विश्व का दूसरा क्लाइमेट थिंक टैंक माना गया है, जो अपने आप में भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। सुंदरबंस में जो आपके वेस्ट बंगाल या पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में आते हैं, वहाँ पे मैंग्रोव जो पौधे पाए जाते हैं उनकी जनसंख्या हाल ही में बहुत गिर गई है। मैंग्रोव्स की एक विशेषता है क्योंकि ये एक दलदली क्षेत्र में स्वैम्पी एरिया में पाए जाते हैं, इनकी जड़ें ज़मीन के नीचे सांस नहीं ले पाती है और जड़ें ऊपर की तरफ आती हैं, इसलिए इनको एरियल रूट्स या न्यूमेटोफोर्स भी कहा जाता है। और ये मैंग्रोव्स की जनसंख्या वहाँ पर बहुत सडनली गिर रही है, तो ये वहाँ के इकोसिस्टम के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। राइनोसोरस की जैसे कि हमने पार्ट वन में बात की थी, आसाम एक मेजर केंद्र रहा है। आसाम में लगभग ढाई हज़ार राइनोसोरस पाए गए हैं और ऐसा विजन है भारत का इंडिया राइनो विजन 2020 गोल, जिसमें हम कहते हैं कि 2020 तक हम राइनोसोरस की पॉपुलेशन बढ़ा के 3000 कर देंगे। अगला है पेरिस एग्रीमेंट, एक अकेला ऐसा एग्रीमेंट है जिसमें मुख्य फोकस कोरल रीफ्स को बचाने के लिए था। कोरल रीफ्स के चलते आपके विल्किंसन्स रिपोर्ट भी आई थी जो कि वापस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी ध्यान से कवर करिएगा। फिर एनवायरमेंटल इम्पैक्ट सर्वे किया गया जिसमें भारत की सेवेंटी फिफ्थ रैंक आई 102 राष्ट्र, राज्यों, राष्ट्रों में। और ये जो सर्वे किया गया था ये मनी सुपर मार्केट द्वारा किया गया था, जो कि ब्रिटेन की एक फाइनेंशियल सर्विस वेबसाइट है। और इसमें जो टेन परफॉर्मर्स हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर है जो कि वेबसाइट पे अवेलेबल होगी, आप देख सकते हैं। 2017 का मई का महीना सबसे गर्म महीना माना गया है। जैसा कि हमने बोला जनवरी 2018 सबसे सूखा महीना माना गया है जनवरी का। तो 2000 इससे पहले 2016 मई जो था वो सबसे गर्म था और अब 2017 मई माना गया है। भारत में बहुत सारी जो जैव विविधता है उसमें बढ़ोतरी आई है। मुख्यतः जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया दोनों के एफर्ट से ये डिस्कवर हुआ है। और भारत में चार मुख्य बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट्स हैं। तो आपके नेट परीक्षा के लिए तो ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन है कि कौन से हॉटस्पॉट्स भारत में पाए गए हैं, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स पाए गए हैं। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 2017 में जब ये हुआ था इसकी थीम थी कनेक्टिंग पीपल टू नेचर और इसकी होस्ट कंट्री कनाडा थी। तो ये कुछ प्रमुख डेवलपमेंट्स हैं जो हमने पर्यावरण के क्षेत्र में देखे। अगली कक्षा में हम एजुकेशन से रिलेटेड करंट अफेयर्स के बारे में या अपेक्षित प्रश्नों के बारे में अपनी श्रृंखला को जारी रखेंगे। हर बुधवार और शुक्रवार को हम ये सीरीज़ लेके आएंगे जिसमें आप यहाँ पर जो भी डाउट्स हैं वो ला सकते हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं उनको डील कर सकते हैं। इस चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब करिए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट्स मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।